नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं वन दरोगा रिजल्ट के बारे में। दोस्तों इसका एग्जाम हुआ था जुलाई में हुआ था, 16 जुलाई से लेकर 26 जुलाई के बीच में इसका एग्जाम हुआ था। ऑनलाइन मोड में ये परीक्षा कराई गई थी और दोस्तों अब लगभग लगभग कि नवंबर अब आधा हो गया है और अभी तक इसका रिजल्ट नहीं आया है। तो इसी के संबंध में दोस्तों मैं आपको जानकारी देने वाला हूँ। चयन आयोग से की जल्द रिजल्ट जारी करने की मांग, रिजल्ट समय पर नहीं आने से अभ्यर्थी हो रहे परेशान। 600 सवालों में अटका वन दरोगा का रिजल्ट। अब दोस्तों ये 600 सवाल क्या हैं जान लेते हैं इन्हें भी। 2019 में दोस्तों प्रदेश में वन दरोगा भर्ती प्रक्रिया शुरू हुई थी। उसके बाद दोस्तों अप्रैल में इसका अप्रैल 2020 में दोस्तों इसका एग्जाम प्रस्तावित था, लेकिन कहाँ से उस समय कोविड नाइन्टीन जैसी स्थिति पैदा हो गई थी। तो वन दरोगा भर्ती वन दरोगा भर्ती का रिजल्ट 600 सवालों के चैलेंज में अटक गया है। अभ्यर्थियों की ओर से आए इन चैलेंजों को विशेषज्ञ अभी नहीं निपटा पाए। सारे चैलेंज निपटाने के बाद ही रिजल्ट जारी हो पाएगा। दोस्तों इसमें रिजल्ट के बारे में बताया गया कि कितने दिन के भीतर आ जाएगा। भर्ती में शामिल हुए अभ्यर्थियों ने आरोप लगाया कि दिसंबर 2019 में भर्ती शुरू हुई थी, लेकिन प्रक्रिया में लंबा समय लग गया है और पिछले करीब साढ़े तीन माह से भर्ती रिजल्ट का इंतजार किया जा रहा है। अब दोस्तों रिजल्ट हो, पेपर देते ही तो सीधे रिजल्ट नहीं आ जाता है, लेकिन तीन इंतजार किया जा रहा है साढ़े तीन माह से। दोस्तों ऐसा भी नहीं है, लगभग लगभग चार पाँच महीने का समय लगता है ये रिजल्ट आने में, लेकिन अब तक रिजल्ट नहीं आया है। ना ही आयोग इस मामले में कुछ बताने को तैयार है। यही आयोग का कहना यही आयोग का कहना है कि हर परीक्षा के बाद सभी अभ्यर्थियों से सवालों पर चैलेंज मांगा जाता है। इस परीक्षा में 600 सवालों पर चैलेंज आया है, जिस कारण पहले इन चैलेंजों का निस्तारण करना होगा। आयोग के सचिव संतोष बडोनी ने कहा कि चैलेंज के लिए एक्सपर्ट पैनल बनाया गया है। सभी का निस्तारण करने के बाद दोबारा आंसर की जारी की जाएगी। दोस्तों रिजल्ट के साथ भी आपकी आंसर की आ जाएगी। इसके साथ ही फाइनल रिजल्ट जारी हो सकेगा। इसमें दोस्तों 15 से 20 दिन का समय लग सकता है। दोस्तों अब लगभग लगभग की मान सकते हैं कि दिसंबर से पहले तक या फिर दिसंबर के शुरुआती हफ्ते में दोस्तों इसका रिजल्ट आ जाएगा वन दरोगा का। तो इसमें दोस्तों लगभग 316 पोस्ट हैं और इसके दो गुना अभ्यर्थी को बुलाया जाएगा, तो 632 अभ्यर्थियों को दोस्तों फिजिकल के लिए बुलाया जाएगा। लेकिन दोस्तों फाइनल सिलेक्शन तो 316 अभ्यर्थियों का ही होगा। तो महिलाओं के लिए पहली पोस्ट ज़्यादा थी, लेकिन उससे पहले ठीक एग्जाम से पहले फिर वहाँ पर महिलाओं की पोस्टों की संख्या में कम कर दी गई है और अब लगभग ठीक ठाक पोस्ट हैं सभी के लिए। तो 316 पोस्ट हैं सभी अभ्यर्थियों के लिए। बाकी फॉरेस्ट गार्ड जिस जिनका फॉरेस्ट गार्ड में हुआ है उन्होंने भी एग्जाम दिया हुआ है। बाकी फॉरेस्ट गार्ड की दोस्तों ज्वाइनिंग बहुत जल्दी होने वाली दिसंबर तक। बाकी बहुत जल्दी ऐसा सुनने में आ रहा है कि दिसंबर तक भी इसकी ज्वाइनिंग हो सकती है।
तो दोस्तों तैयार रहेगा रिजल्ट के लिए। और बाकी आप ही में से अभी वीडियो एग्जाम के लिए फॉर्म भरा है तो वीडियो के लिए भी तैयारी करते रहिए। जिनका वन दरोगा एग्जाम अच्छा नहीं हो पाया, कनिष्ठ सहायक का एग्जाम अच्छा नहीं हो पाया, तो वीडियो के लिए लगे रहिए। बाकी कुछ अभ्यर्थियों को फिर यहाँ निराशा हाथ लगेगी तो फिर आगे पटवारी का एग्जाम है और भी जो एग्जाम है उनकी आप तैयारी करते रहिए दोस्तों, क्योंकि अभ्यर्थी इतने हैं और पोस्ट दोस्तों सिर्फ आठ सौ चौवन है, जैसे आठ सौ नब्बे पोस्ट हैं वीडियो के लिए, तो बाकी और अभ्यर्थी भी तो हैं, तो फाइनल सिलेक्शन तो इतनों का ही होना है। तो बाकी दोस्तों आपको आगे भी आप पाँच सौ चौवन जो पटवारी की पोस्ट है उनके लिए भी लगे रहना है, तैयारी करते रहनी है। तो पिटकुल में युवाओं को जल्द मिलेगी सरकारी नौकरी की सौगात। अब इसके लिए भी दोस्तों लगभग लगभग समय लग ही जाता है और फाइनली इसमें भी दोस्तों सब कुछ हो गया, अब लगभग कि इनकी ज्वाइनिंग मिलने वाली है। Power transmission corporation of Uttarakhand limited Pitkul में अटकी हुई दो भर्तियों की राह खुल गई है। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पिटकुल जूनियर इंजीनियर विद्युत एवं यांत्रिकी पदों पर हुई भर्ती के लिए 10 जनवरी को भर्ती परीक्षा कराई थी। इसके बाद 29 अक्टूबर को इसका रिजल्ट पिटकुल को भेजा गया। इस रिजल्ट के आधार पर पिटकुल प्रबंधन ने चयनित सभी 43 उम्मीदवारों को 18 नवंबर को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बुलाया है और इसके लिए सभी, सभी जरूरी दस्तावेजों की जानकारी पिटकुल की वेबसाइट पर जारी कर दी है। इसी प्रकार पंतनगर विश्वविद्यालय की ओर से पिटकुल में लेखाधिकारी, कार्मिक अधिकारी और सहायक विधि अधिकारी के 26 भर्ती के लिए 26 सितंबर को परीक्षा कराई गई थी। इनकी सूची भी पिटकुल को उपलब्ध हो चुकी है। सभी चयनित उम्मीदवारों के डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन 12 नवंबर को किया जाएगा और सभी उम्मीदवारों को 30 अक्टूबर को स्पीड पोस्ट इंटरव्यू लेकर 2 नवंबर को एमएमएस के माध्यम से इसकी सूचना भेजी जा चुकी है। दोस्तों 2 नवंबर को भेजा जा चुका है और उनके पास अभ्यर्थियों के पास से पहुंच भी गया है। तो ये थी आज की जानकारी। बाकी मिलते हैं बहुत जल्दी एक नई वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए। Thank you friend, thank you so much.